असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परविज और आज हम स्टार्ट करते हैं Microsoft Word में लेसन नमर 17 तो स्टुडेंट्स लेसन नमर 17 में हम देखेंगे Office Button Office Button पर हम डिसकर्स करेंगे उसके लब हम देखेंगे How to Open New Page New Page कैसे Open होता है How to Save Page Page को Save कैसे करते है How to Open the Documents Documents को Open किस तरह के जाता है Difference between Save and Save As Save और Save As में क्या फर्क है How to Print the Documents Documents को Print किस तरह निकाला जाता है How to Set the Page for Printing Printing के लिए Page को Set किस तरह के जाता है तो इसके लिए हम अपना Documents को अपने Open करते है तो मैंने Office 2007 और Office 2010 दोनों आपने Open किया है अब देख सकते है Office 7 है और Office 10 है तो Basically मार पस Office 7 में जो है यह Office बटन है यह देख सकते है जबकि Office 10 में मार पस इसकी जगा File Menu है काम दोनों में एक जैसे हैं एक ही काम है तो इसमें आज हम कुछ-कुछ चीज़ें देखेंगे Basically सारी चीज़ें यहां इंटरनेट से यहां इसके थीम्स वायरा है इन चीज़ें के लिए अप्लाए होते हैं लेगिन हम कुछ-कुछ चीज़ें यहां पर देखेंगे तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ Office बटन यहां से New, Open, Save, Save as का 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 function है तो New का function यह होता है हमारे पास For example, मैंने कुछ documents लिखा है कुछ भी मैं लिखता हूँ documents में यहां पर लिखता हूँ For example Software मैंने यहां पर यह For example एक चीज़ लिखी लिखने के बाद मैं यहां से चीज़ को select करता हूँ Ctrl-C copy करता हूँ Ctrl-C paste करता हूँ Ctrl-C copy Ctrl-C paste मैंने यहां पेज़ बनाई हम मैंने यहां पर For example एक documents बनाया है कोई भी मैंने documents बना लिया हम इस documents को यहां से यहां पेख नया page open हो जाए इसकी जगा मैं एक नया page open करना चाहता हूँ तो नया page open करने के लिए क्लिए क्लिए मैं office button पे क्लिक करूँगा new पे क्लिक करूँगा और blank documents में जाकर कि मैं यहां पे create पे क्लिक होगा, देखे हैं, आप एक new blank documents बन गया, उसके रहाब आप new पे क्लिक करेंगे, file new, new में मुक्तलिफ किसम में मारपस चीजें होती हैं, for example, business के लिहाद से होता है, business cards वेर होते हैं, business card में मारपस यह दो card बने में आप देख सकते हैं, मैं यहाद से download होंगे, basically मारपस internet connect है, तो मैं यहाद से download कर सकता हूँ, business card को, calendar है, 2010 का calendar है, आपने वो download करने आप यहाद से download कर सकते हैं, तो for example, मैं cleaner download करता हूँ, मुझे यहाद से, यह वाला for example, अच्छा लगता है, मैं इसे download करता हूँ, तो आप यह देखें, download हो रहा है templates, और मेरे पस calendar आप देख सकते हैं, और यहाँ पर अपने अपने नाम गरा लिखना है, company का नायम लिखना है, कुछ भी आप लिखना चालते हैं, आप यहाँ से direct लिख सकते हैं, अपने documents पर, Swedish College में नाम लिख सकता हूँ, तो यहाँ से और भी चीज़ें कर आप यहाँ से और भी चीज़े अप स्टायल भी चेंज कर सकते हैं, तो यह function था हमारे पस, new का, उसके लाब new में हम यहाँ से और भी envelope वगएरा और काफी सारी अच्छी चीज़ें होती हैं यहाँ पर, schedule हैं यहाँ से आप देख सकते हैं, resume and cv's हैं आप देख सकते हैं, job के लिख से यहाँ से यहाँ पर, अब उसका back, आप उसका format आप यहाँ से download कर सकते हैं, जिली, new resume में हमारे पर से इंबल्स हैं, forms हैं उप यहाँ से कफ़े सरे form हैं मारे पर, पर, Прो में हमारे पस जी, business का form है, उसका काफी सरे अच्छे आप यहां से application form में आप यहां से download कर सकते हूं एक application form आएगा मैं यहां पर download पर click करूंगा तो मेरे पास application form temperature की सोर पर download हो जाएगा आप देख सकते हैं तो यहां भी different चीज़ है जो new पर आप यहां पर जाके आप यहां से बनी हुई है या पर आपने प्रीविस फायल बनाई है आप उसे open करना चाहे तो आप यहां से direct open कर सकते हैं तो मैं open पर click करता हूं तो मेरी file जहां कहीं भी file बनी हुए ms word की file है basically ms word की file हमेशे ms word में open होगी ठीक है तो मैं यहां पर demolition list for example में उस पर click करता हूं तो देखिए एक file मेरे पस यहां बनी हुए आगी है अब देख सकते हैं कोई भी previous file जहां कहीं बनी हुए आप उसे open करना चाहता हूँ आप यहां से direct open कर सकते हूं यहां से open करना है आप इसलिप books है बुक्स में जाता हो मैं यहां पर computer books है यहां पर powerpoint tutorial है यहां से direct open कर सकते हूं तो यह different types की files कोई भी उप चीज open करना चाहां open कर सकते हैं आपने new कोई चीज को new create envelope create करना है आपने calendar create क्रिएट करना है उसके लावा कोई forms वगयरा सीविज वगयरा तो यह सारी चीज़ें आप डिरेक्ट यहां से क्रिएट भी कर सकते है तो यही का मारपस आफिस 10 में भी ही का में लग सकते हैं 10 में मारपस किया यहां पर देखें new में save है तो save पर भी तक फिला हम गया ही नीह नी नीज़ पै क्लिक किया था तो वही चीज़ए new पे क्लिक करेंगे अब new यहां पर नीज़ आफिस देखें यहां पर ब्लापस बना वाग आ गये new sample templates लेना चा मैं Temperatures Create करना चाहता हूँ, Create पर क्लिक रहे हैं यहां पर Direct, तो Create हो जाए अब देखें, Temperature से Create हो गया, उसके लाब आफाइल में जाते हैं New में, New blank file लेना चाहते हैं New पर क्लिक करके, Only आफ Create पर क्लिक रहे हैं, तो इक ब्लैंक फाइल आ जाएगी, उसके लाव फाइल में न्यू में मैं क्लिक करता हूँ बिजनस कार्ड है में रिपस मैं उसके लाव में यहां पर इसमपल इन्वेलब है पैटर्न है रेजिमेट है रिपोर्ट में कोई रिपोर्ट क्रियेट करना चाहता हूँ коई new, new report लाना चाहता हूँ cover page के किलिक करता हूँ report के cover page है, मुक्तलिफ قسم की अब देखे और अच्छे page है में पस download पे ख्लिक करता हूँ, अब देखे so downloading के लिए internet होना ज़रूरी है, internet के बगए download नहीं होगा आप देखें, अब एक cover page मर पस हाट है डॉकुमेंट सेटल आप यहांपे स्टेकर के सकते हैं जिस तर में पहले जिया था तो उसके लिवाब आप यहां से न्यूप़ पर क्लिक करें जो भी डॉकुमेंट्स सब्सक्राइब बनायोय विस सेव करना चाहिए हैं उसके लवा ओपन है अपन पर क्लिक करते हैं इसमें पिआपन वई चीज ऑर परिये आपन में लोट में जाते हैं 你ोट में भी आपन में चाह्ट हो जाते हैं वैसे खिर में हम पर जातों आपे श्वर मिर heartfelt फॉपन कर सकते ff1 क्वी आइटी शॉट्ल अब जया कि वह हुए तनियुया है। यहां पर कर सकते हैं मैं Documents में इसे Save करने चाहता रहिब dzieci अब देखना चाहते हैं कि रिपूर्ट कहां पे Save है, इसे Close करता हूं यह पावरपाइंट के जो मैंने open के ते वह भी open हो गया मैंने report open कर दिया तो मैं यहां से report भी open कर सकते हो direct तो मैं देखता हूं report है कहां पर मेरी basically मैंने documents में की थी तो documents में देखें report के नाम से मर पस एक file आ गया देख सकते हैं डॉकूमेट्स के नाम पे मर्वास एक डिपोर्ट के नाम से फाइल है उसके बदेश सेव एस सेव और सेव एस में फर्किया होता है सेव एस का फंक्चिन ही होता है कि जब आप फाइल को किसी एक नाम से सेव करते है Office 10 में ये काम करो दोनों Office 10 और 7 दोनों में ये एक जैसे सेव होता है सेव एस का फंक्चिन ही होता है कि जब आप कोई भी काम किसी भी डॉकूमेट्स में करते है तो उसमें जब आप सेव करते हैं फाइल को तो सेव वाली फाइल हमेशा उसी नाम से सेव होगी अब देखे हैं मैं दोबारा सेव पर में क्लिक करता हूँ तो मेरे पस रिपोर्ट की जो पहले मैं नाम जहां पर दिया था डेलाओ बॉक्स जो अपन हुआ था वो वापस अपन नहीं हुआ तो बिसकली सेव में मरपस सेव में आपने एक बड़ जब एक फाइल को सेव कर चुककी होते हैं किसी नाम से तो दूबारा दूसरे नाम से आप उसे सेव नहीं कर सकते दूबारा दूसरे नाम से सेव करने के लिए ये लॉकेशन चेंजर के लिए आपने सेव型ravai से ग्लिक करेंगे we save as to do that, एक file को काफ़ सारे नाम से save कर सकते हैं. So save as में मैं क्लिक करता हूँ, आब इसी report को मैं किसी दूसरे नाम से save करना चाहता हूँ, report2 के नाम से for example, यहीं से save करना चाहता हूँ. तो मैं सेव करूंगा, तो मैं इस फाइल report2 के नाम से save हो गी है. तो इसे के लिए save और save as में फर्क यही होता है कि save में आप file को एक नाम से save कर सकते हैं जब कि दूसरी किसी नाम से आप अपनी file को save फिर नहीं कर सकेंगे और save as का function ही होता है कि आप एक file को काफ़ सरे नाम से save कर सकते है save का function ही होता है कि आपने documents लिखा for example light चली जाते है कुछ भी होता है तो आपके documents जो कुछ आपने लिखा है और delete हो जाएगा वो खत्म हो जाएगा तो आप इससे documents को लिखने के साथ साथ control express करते जाए तो आपका documents वहीं पर save होता जाएगा उसी file में उसी folder में save होता जाएगा तो यह function सेव और save हैस का open close का function होता है कि आपने अपने documents को close करने चाहते है आप close पर क्लिक करने documents के हो जाएगा आपका close हो जाएगा file में जाता हूँ open पर क्लिक करता हूँ तो open में report वाली file जो है जो open करने चाहता हूँ open हो कि यह close को बदे recent recent पर हमने जो अब भी जो मतलब recent यह हमने जो जिन जिन फाइल पर काम किया वो सामने आ जाएगी यह हमारे पस यह file है जिन पर हमने काम किया उसके लवर DIT notes पर हमने क्लिक किया था उसमें हमने इन चीज़ों पर हम गे थे यहाँ पर हमने DIT के notes करे निकाले थे तो यह recently file होते है जो previous हम यूज़ कर चुके है next हमारे पस print अपने documents अपनी file को print निकालने के लिए print पर क्लिक करते है तो basically हमारे पस जो office 10 में print preview यहीं पर आपको show कर रहा है आप देख सकते है यहीं पर आप में print preview हमारे पस हमारे file का show कर रहे print preview का function है होता है कि आपकी जो file निकलेगी documents निकले वो बिलकुल इसी size में इसी position में निकलेगा अब इस print में क्या है कि सबसे पहले print print number of copies आप देना चाहते हैं आपने कितनी copies देनी हैं मैं number of copies देता हो for example two copies देता हूँ यह three copies देता हूँ तो मेरे जो file जो सामने documents है इसके number of copy निकलना चाहते हूँ मैं यहां पर print क्लिक करूँगा तो मेरे यह वरी copy निकलना शीर हो जाएगी printer से उसके बदर printer जो printer आप यहां से printer जो आपने देना है यहां से जो भी printer आपका आया है अगर आप चाहते है कि current page घा सकते है print current page तो basically मैं रेрपास एक ही page, और for example 12oy yah 20 page है सारे page में निकालना चाहते हो, तो सारे page आप पर нач यहां निकाल सकते है पेज प्रिंट आपर Canada करते हैं सारे के सारे då पे पे निकलना शिरूprilebay उसके बाद नूर्द निए भाद निम्यू बहरे पास होता है колoids का function होता है कि आपने colloids पे ait आप यहां पे करते है колoids का function है कि पहले first page निकलेगा पिर second निकलेगा फिर third page निकलेगा अगर आप number of copy आपने three दीए हैं तो पहले एक set complete होगा फिर दूसरा फिर तीस तरा निकलेगा अगर आप चाहते हैं uncollect पर click करते हैं उसका function है कि पहले जो first page है वो तीन बर निकलेगा फिर second page तीन बर निकलेगा फिर third page तीन बर निकलेगा तो मैं college पर करता हूं college का function है कि मैं एक set पूरा मैं चाहते हूं complete हो चाहते हैं फिर दूसरा set start हो उसके लाब पेज की दो position होते हैं गोता है portrait page होता है और एक landscape तो यह हमने page layout में ही सारी चीज़ हैं की थी तो यहां से आप उसे change कर सकते हैं मैं lands के पर क्लिक करते हूं देखें lands के page बन गया हमा रपस यह आपको नजर आ रहा होगा आप portrait पर क्लिक करते हैं तो पोर्टरेट पेज बन गया उसके लाब हमा रपस अपने page जिस page आप निकालना चाहते हैं तो basically आपने page के size होते हैं कुछ तो printer में वह वहला page आपने रखना होगा जिस page पर निकालना चाहेंगी तो उस page के size होगा para cheese printer में चाहता हूं मैं जो पेज यह You is a.4 size Kranto या आपका जो page का size आपने page रखना होगा आपने esses یہا account हो मैं तो बेसिकलि को मार्कीट में ज्यादा विलिबल है वो A4 है, लेटर है और लीठील मार्कीट में तें साइस स्वाइब्ले का रभी ती 열 खूश तो उसमें असारी इसमें डिटेल में डिस्कस्स की विए तो देखे नॉर्मल मैंने किया है तो देखे पेज हमारा इस तरह आगया है आप यहां से में फ़र जेमपल सिको में यह जोरी नैरो मैंने किया तो आपका print निकलना पेज, print निकलना शुरू हो जाएगा तो यह था मरपस office 10 का file menu अब हम देखते हैं office 7 में और इसमें क्या फ़र्क है office 7 में जो मरपस है print का option है print में मरपस 3 option आ रहे है office 7 में सबसे पहले print print का function है, अब यहां पर वह सारी चीज़ आ रहे है अब इसमें सबसे पहले name printer आपने जो define करना printer का नाम देना है, यहां पर प्रिंटर को connect होगा उसके अब आल, all page फ़र इसमेपल में रपस अभी one पेज है अगर 20 page है तो 20 page आप निकालना चाते हैं pages डाटक त हम सबस्के आप pages, में चानता हूं रहे है और फ़र फ़र ट्वर को सारी पाइज सबस्सषे में बढ़ां तो आप यहांपे, 12 लिखेंगे तो पहले 12 page निकलने श्रू जाएंगे अगर आप चाते हैं मेरे पास 12 से लेकर page number 12 और page number For example twenty पेज no.12 से 20 तर पेज निकले तो आपने इस तरह लिक नहोंगा तो आपस नहुंद 12 से 20 निकलने शूरू हो झाएंगे चित नहां पर नमडर ओफ कापी में पर देना चाहते हैं current page में current page जूवर corresponds toore in our copy निकले अप اور not of copies यहां से दे दे उसके बारे बगाद का फिर तुर्ड का फंक्रट का फंक्चन ही Пजा रही होता है कि मैं जो number of copy, for example, मिरे बस all pages हैं या मिरे बस 12 pages हैं मैं अब चाहता हो, मिरे बस all pages उनकी number of copies थीन थीन हम थीन हों, मैं थीन copy निकालना या बगाद की, वो सारे complete होने के बाद फिर दुबारा one से start होगा फिर दुबारा one से start होगा तो एक set complete करने के बाद दूसरे set पे जाएगा अगर आप callouts को अंचेक करते हैं तो उसका function यह कि पहले सबसे पहले first page निकालेगा first page तीन बार निकालेगा फिर second page तीन बार निकालेगा फिर third page तीन बार निकालेगा तो यह हमार पास होता है callouts का function होता है उसका print हमने documents ही करना है print all print यह default setting होती है इनमें आप को भी छेट चाना करना ओके करना तो हमार पास print निकलना शुरू हो जाएगा तो इसके लिए documents को save होना ज़रूरी है next है third one है मार पास print preview है इसमें तो print preview है लग से आप यहाँ पर देख सकते हैं तो students यह था हमारा 17 lesson और इसमें हमने सहीखा print किस तरह निकाला जाता है page की setting किस तरह की जाती है तो आप इस तीस को बारबर देखें बारबर इस पर practice करें इंशाला next lesson के साथ मिलते हैं और मुझे अपनी दौाओं में याद रखेगा खुदा हाफिज